नमस्कार दोस्तों, IAS First में आपका स्वागत है। सभी अभ्यर्थी UPPSC 2018 pre result का वेट कर रहे हैं, इंतज़ार कर रहे हैं कि अब आएगा, कल आएगा, परसों आएगा, लेकिन आयोग जो है वह बच्चों के साथ, बच्चों के मन स्थिति के साथ खिलवाड़ करने पे उतरा हुआ है और इससे वह बाज भी नहीं आने वाला, क्योंकि अब आयोग के लोगों को इसकी आदत हो गई है कि वह बच्चों के साथ थोड़ा खेले, उन्हें परेशान करे। तो यही स्थिति आज भी कंटिन्यू है। कैसे? तो एक कॉमेडी आयोग वाले कर रहे हैं। क्या कॉमेडी है कि हम पीसीएस जे मेंस का रिजल्ट पहले लाएंगे, उसके कारण ही पीसीएस प्री 2018 का रिजल्ट में डिले हो रहा है। तो यह एक तरह का कॉमेडी ही है जो आयोग कर रही है, क्योंकि आयोग एक तरफ बोलता है कि रिजल्ट रेडी हो चुका है, जो भी बच्चों ने क्वेश्चंस पे ऑब्जेक्शन उठाए थे उसका स्क्रूटनी हो गया है, उस पर जिसमें जिस क्वेश्चन में अगर फेरबदल करना था आंसर में वह हो चुका है। तो इन्हें अपलोड करने में इतना वक्त क्यों लग रहा है? अपलोड करने के टाइम पे कितना इन्हें समय लगेगा? इनके वेबसाइट पे ये अपलोड क्यों नहीं कर रहे? क्योंकि इन्हें पीसीएस जे मेंस का रिजल्ट पहले लाना है, जो कि सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है। अब सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है तो इन्हें मानना ही पड़ेगा। लेकिन मुझे ये नहीं समझ में आ रहा है, अभी तक पीसीएस जे मेंस का रिजल्ट रेडी नहीं हुआ है, लेकिन UPPSC 2018 pre का रिजल्ट तो रेडी हो गया है, उसे आप वेबसाइट पे अपलोड कर दीजिए, कितना टाइम लगता है। लेकिन नहीं, इन लोगों को एक्सक्यूज़ देना आता है और कुछ नहीं आता है। और बच्चों के साथ कैसे खिलवाड़ किया जाए, यह इनके लिए तो बाएं हाथ का खेल है। तो एक न्यूज़पेपर है, न्यूज़पेपर के आर्टिकल में सीधे सीधे आज बताया गया है कि पीसीएस प्री का रिजल्ट अब मार्च में भी आना मुश्किल है। कहाँ आयोग 8 तारीख को मीटिंग की थी, उन्होंने बोला था कि आज नहीं तो अगले शुक्रवार को 15 तारीख को पक्का रिजल्ट आएगा, लेकिन कल भी मीटिंग हुई। इन लोग मीटिंग दर मीटिंग, जैसे सनी देओल का डायलॉग था तारीख पे तारीख तारीख तारीख, उसी तरह इन लोग मीटिंग दर मीटिंग करते जा रहे हैं और हर मीटिंग में बोलते हैं कि अगले मीटिंग में रिजल्ट आएगा। तो यह और कुछ नहीं, बस एक तरह का खिलवाड़ है जो बच्चे झेल रहे हैं। तो यह जो कल मीटिंग हुई उसमें इन लोगों ने क्या निर्णय लिया कि अब यह रिजल्ट मार्च में भी आना मुश्किल है। क्यों? क्योंकि इन्हें पीसीएस जे मेंस का रिजल्ट घोषित करना है। और एक बात याद रखिए, पीसीएस जे मेंस एग्ज़ाम कब हुआ था? तो यह 30 से 1 फरवरी के बीच में हुआ था। तो आप सोच सकते हैं अभी एक महीना डेढ़ महीना हो रहा है और इन लोगों को यह रिजल्ट लाने की बड़ी जल्दी। लेकिन जो पीसीएस प्री का एग्ज़ाम उसको 4-5 महीना हो गया, उसके लिए इन, इनके मन में कुछ भी नहीं है और रिजल्ट रेडी होने के बावजूद ये वेबसाइट पे अपलोड तक नहीं कर पा रहे हैं। कितनी बड़ी दुविधा है।
लेकिन अब ये सोचने वाली बात है, क्योंकि पीसीएस 2018 का जो मेंस है वो 17 जून से कंडक्ट होने वाला है। तो अब बच्चे भी कुछ ऐसे होंगे जो तुरंत न्यायालय में जाएंगे। क्यों? क्योंकि वो बोलेंगे कि हमें कम से कम मिनिमम जो भी रिक्वायरमेंट रहता है एग्ज़ाम प्रिपरेशन के लिए वो हमें दिन चाहिए। तो अगर ऐसा न्यायालय ने मान लिया तो पीसीएस का जो मेंस है वह भी आगे खिसक सकता है, क्योंकि कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो सिर्फ एग्ज़ाम को आगे बढ़ाने पे तुले होते हैं। और इस बार जो पीसीएस 2018 है उसमें वैकेंसी कितनी, उसमें 831 वैकेंसीज है, पद हैं, जिसके लिए प्रारंभिक परीक्षा कंडक्ट किया गया था। लेकिन मेंस के लिए जो बच्चे सिलेक्ट होने वाले हैं उनका रिजल्ट अभी तक घोषित ही नहीं किया जा रहा है, दिन प्रतिदिन बढ़ाया जा रहा है और पीसीएस जे मेंस को ज़्यादा तरजीह दिए दिया जा रहा है। क्यों? क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर है। इसके अलावा कल ही इन्होंने एक रिजल्ट भी घोषित किया है तेरह पदों के लिए, जो कि समाज कल्याण विभाग के तहत राजकीय आश्रम पद्धति विद्यालयों के लिए जो प्रवक्ता की वैकेंसी थी उसके लिए तेरह पदों का परिणाम घोषित किया है। तो यह परिणाम तो घोषित किया गया, क्या इसके लिए इन्हें पीसीएस जे मेंस का वेट नहीं करना चाहिए था? करना चाहिए था। लेकिन आप खुद ही सोचिए, अपलोड करने में कितना टाइम जाता है। अगर आपके पास रिजल्ट रेडी है तो आपको वेबसाइट पे अपलोड करने में क्यों इतना वक्त लग रहा है, क्यों सोचना पड़ रहा है? यह और कुछ नहीं, यह सिर्फ बहानेबाजी है और बच्चों के साथ खिलवाड़ है और कुछ नहीं। तो इसी के साथ यह जो हम न्यूज़ बताने वाले थे यहीं समाप्त करते हैं। होप सो आपको यह वीडियो पसंद आए और आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए कि आयोग ऐसी जो गलती कर रही है और करते आ रही है, इसे क्या सुधार की ज़रूरत है। तो प्लीज़ कमेंट करिएगा। Thank you.